नमस्कार दोस्तों, target Education Classes में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में लाए हैं जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक शब्दों का निर्माण करना, अर्थात किस प्रकार से भाववाचक शब्दों की रचना की जाती है, भाववाचक शब्दों का निर्माण किया जाता है। तो शुरू करते हैं जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक शब्दों का निर्माण करता। तो सबसे पहले दोस्तों हम देखते हैं संज्ञा। तो संज्ञा का शाब्दिक अर्थ होता है सम्यक ज्ञान, अर्थात सबका ज्ञान। परिभाषा है किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, प्राणी, गुण, दशा, भाव आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। दोस्तों संज्ञा के तीन भेद होते हैं। पहला व्यक्तिवाचक संज्ञा, दूसरा जातिवाचक संज्ञा। जातिवाचक संज्ञा को दो भागों में बांटा गया है, पहला द्रव्यवाचक संज्ञा और दूसरा समूहवाचक संज्ञा और तीसरा है भाववाचक संज्ञा। तो दोस्तों अब यहाँ पर हम सबसे पहले ये देखते हैं कि भाववाचक संज्ञा होता क्या है, यानी जिन शब्दों से गुण, दोष, अवस्था, भाव, स्वभाव या पदार्थों के धर्म का बोध होता है उनको कहते हैं भाववाचक संज्ञा। और जातिवाचक संज्ञा क्या होता है? जिन संज्ञा शब्दों से किसी संपूर्ण जाति का, वर्ग का, समुदाय का बोध होता है तो उसे कहते हैं जातिवाचक संज्ञा। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि किस प्रकार से जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञाओं का निर्माण करते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो गवर्नमेंट एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसमें से दो तीन प्रश्न अवश्य पूछे जाते हैं। तो शुरू करते हैं जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक शब्दों का निर्माण करना। तो दोस्तों जातिवाचक संज्ञा और भाववाचक। तो दोस्तों यहाँ पर जो लड़का शब्द है वो जातिवाचक है और लड़के, लड़का है या लड़के में जो भाव होता है वो कौन सा होता है? लड़कपन का होता है। तो लड़का का, लड़का जातिवाचक संज्ञा, तो इसका भाववाचक संज्ञा होगा लड़कपन। मनुष्य जातिवाचक संज्ञा है, तो मनुष्य में जो भाव छिपा होता है वो होता है मनुष्यता। बूढ़ा बुढ़ापा, दास दासता, नौकर नौकरी। नौकर जो भाव, नौकर जो शब्द है जातिवाचक संज्ञा है, तो नौकर जो नौकर है उसके अंदर कौन सा भाव होता है? वो होता है नौकरी करने का। इसी प्रकार, इसी प्रकार है वकील जातिवाचक संज्ञा है, तो वकील के अंदर कौन सा भाव होता है? वकालत करने का। तो यहाँ पे वकील का भाववाचक शब्द होगा वकालत। शिशु में शैशव, विभु वैभव, मित्र में मित्रता का, कलाकार में कलाकारी का। कलाकार का भाववाचक शब्द है, भाववाचक संज्ञा शब्द है कलाकारी। शत्रु, शत्रु में भाववाचक शब्द है शत्रुता। बच्चा, बच्चे में जो भाववाचक शब्द है वो बचपन।
गुरु, दोस्तों ये गुरु शब्द बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका भाववाचक भाववाचक संज्ञा शब्द होगा गौरव। इसी प्रकार भक्त, भक्त के भक्त के मन के अंदर अर्थात हृदय के अंदर अपने ईश्वर के प्रति कैसा भाव है? भक्ति का भाव है। तो यहाँ पे भक्त का भाववाचक संज्ञा होगा भक्ति। इसी प्रकार दोस्तों बंधु में बंधुता या बंधुत्व, पिता में जो भाव छिपा है वो होता है पित पितृत्व। इसी प्रकार दोस्तों आगे है आतिथ्य। आतिथ्य हम कहते हैं मेहमान को, और मेहमान का भाववाचक होता है आतिथ्य। इसी प्रकार दोस्तों आगे है वत्स। वत्स का अर्थ होता है पुत्र, और पुत्र के प्रति जो प्रेम होता है, माता का पुत्र के प्रति जो प्रेम होता है, जो भाव होता है, वो होता है वात्सल्य। तो वत्स का भाववाचक संज्ञा शब्द होगा वात्सल्य। सज्जन, सज्जन, सज्जनता। विद्वान, विद्वता। दोस्तों ये विद्वान शब्द बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा भी जा, जा चुका है और आगे भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। इसी प्रकार जातिवाचक शब्द है संस्कृति, तो संस्कृति का भाववाचक शब्द है संस्कार। किशोर, किशोर, केशोर्य, ये परीक्षा में पूछा भी जा चुका है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आगे भी पूछा जा सकता है। ईश्वर, ईश्वर का जो भाववाचक शब्द है ऐश्वर्य, युवा, यौवन, प्रभु, प्रभुता, प्रभुता जातिवाचक संज्ञा शब्द है, तो इसका भाववाचक शब्द होगा प्रभुत्व। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन दबा दे ताकि नए वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों अब हम बढ़ते हैं आगे वीडियो की ओर। आगे दोस्तों जातिवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा। तो नेता जो जातिवाचक संज्ञा है, तो नेता में जो भाव होता है वो कौन सा होता है? नेतृत्व करने का, सबका नेतृत्व करने का, यानी नेता जो जातिवाचक शब्द है इसका भाववाचक शब्द होगा नेतृत्व। इसी प्रकार तरुण, तरुण में होगा तरुणाई, नर में नरत्व, कुमार का कौमार्य। दोस्तों ये भी इम्पोर्टेंट है, होने के तो सारे बहुत अच्छे हैं परंतु ये कुछ एक हैं जो बार बार पूछे जाते हैं। माता में मातृत्व, राष्ट्र में राष्ट्रीयता, स्वामी में स्वामी का भाववाचक शब्द है, भाववाचक संज्ञा शब्द है स्वामित्व, और स्त्री का भाववाचक शब्द है स्त्रीत्व। कवि, कवि में जो भाव होता है वो कवित्व है, यानी जो कवि रचना करता है उसका जो भाव होता है वो कौन सा आता है? कवित्व। देव में देवत्व, पंडित में पांडित्य, इंसान, इंसान का जो इंसान जातिवाचक शब्द है तो इसका भाववाचक शब्द होगा इंसानियत, यानी इंसान में होती है इंसानियत। इसी प्रकार शत्रु में शत्रुता, नारी में नारीत्व, नारी में कौन सा भाव होता है? नारीत्व।
व्यक्ति व्यक्ति में व्यक्तित्व और पुरुष में पौरुष या पुरुषत्व। तो दोस्तों अब आगे देखते हैं सर्वनाम शब्दों से भाववाचक संज्ञा शब्द बनाना, यानी सर्वनाम के भी ऐसे शब्द हैं जो जिनसे भाववाचक बनता है और ये परीक्षा में गवर्नमेंट एग्जाम में जरूर पूछे जाते हैं। तो सबसे पहला है अपना। अपना जो सर्वनाम, अपना जो शब्द है वो सर्वनाम का है और सर्वनाम जो अपना शब्द है इसका भाववाचक बनाएंगे तो होगा अपनापन या अपनत्व। अपना है पराया, तो पराया में जो भाव छिपा हुआ है परायापन का, सर्व में सर्वस्व का और स्वयं में स्वत्व का और निज में निजत्व का। तो दोस्तों ये ऐसे शब्द हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो निज सर्वनाम शब्द है और इसका भाववाचक शब्द होगा निजत्व। ऐसे ही मम, मम का भाववाचक होगा ममत्व या ममता। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में लिखें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करें। धन्यवाद दोस्तों।